हेलो दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का हमारे चैनल ExamWarriors में। दोस्तों R R B, RRC GROUP D EXAM DATE के रिगार्डिंग एक नोटिस है जो सोशल मीडिया पर काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रही है और लगातार ग्रुप में कैंडिडेट्स के द्वारा शेयर किया जा रहा है और इसके ऑथेंटिसिटी की बात पूछी जा रही है। फ्रेंड्स, ये जो नोटिस वायरल हो रही है इसमें RRC GROUP D के फर्स्ट फेज़ के एग्ज़ाम के बारे में बताया जा रहा है कि एग्ज़ाम 16 अगस्त से फेज़ वन का, अ, एग्ज़ाम 16 अगस्त से 30 अगस्त तक चलने वाले हैं। तो आइए फ्रेंड्स, पूरी अपडेट देखते हैं यहाँ पर और जानने की कोशिश करते हैं कि Viral Notice की पूरी सच्चाई क्या है। तो चलिए, क्या नोटिस रियल है या फेक है, Viral Notice का क्या सच है, इस वीडियो में हम लोग पूरी जानकारी देंगे या पूरा जानने की कोशिश करेंगे कि यह Viral Notice क्या रियल है या फेक है, क्या है नहीं है, क्या सही है कि गलत है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आप लोगों को वीडियो को शुरू करने शुरू से अंत तक देखिएगा कि सारे डॉट्स क्लियर हो सके। यानी कि आप लोग को फ्रेंड रिक्वेस्ट यही है कि वीडियो को अंत तक देखना है ताकि आपके जो मन में जो भी नोटिस से रिगार्डिंग जो डाउट्स हो रहे हैं कि क्या आपके एग्ज़ाम होंगे, क्या यह नोटिस, नोटिस रियल है या फेक है, आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएँगे इस वीडियो के माध्यम से। तो इसलिए वीडियो को अंत तक देखना ज़रूरी है। दोस्तों, पिछले दो तीन दिनों से एक नोटिस सोशल मीडिया पर काफ़ी सर्कुलेट और शेयर किए जा रहे हैं और कैंडिडेट्स के काफ़ी क्वेरीज आ रही है कि नोटिस के रिगार्डिंग कि ये रियल है या फेक है, या GROUP D का EXAM DATE आ गई है क्या या नहीं आई है। तो दोस्तों, यहाँ पर बिल्कुल ही क्लियर करना ज़रूरी है कि इस नोटिस की सच्चाई क्या है, रियल है या फेक है। यह एक, यह वह नोटिस है जो सोशल मीडिया पे काफ़ी वायरल हो रही है। अगर मैं उस नोटिस को आपको दिखाऊं तो ये आप देख रहे होंगे कि आपका यही नोटिस है जो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है, जो government of India ministry of railway के नाम से यह नोटिस जारी हुई है। तो देखिए, तो यह, यह वह नोटिस है जो सोशल मीडिया पर काफ़ी वायरल हो रही है और छात्र भी एक तरह से कंफ्यूज हो गए हैं कि इस नोटिस को देखकर कि क्या यह नोटिस सच में GROUP D का है या रियल है या फिर फेक है। तो देखिए दोस्तों, यह जो नोटिस है सबसे पहले इसमें मेंशन है कि government of India ministry of railway, railway recruitment board C, C N zero two oblique दो हज़ार उन्नीस notice on exam schedule for C B T one. इसके बाद इसमें लिखा हुआ है कि the first stage C B T will be held in multiple phases in order to ensure adherence to all the COVID nineteen guidance for the large number of eligible candidates. That is, कहने का अर्थ यह है कि काफ़ी स्टूडेंट्स यानी 1.15 करोड़ स्टूडेंट्स ने GROUP D के एग्ज़ाम को फॉर्म को भरा है, इसलिए उनका एग्ज़ाम कोविड नाइन्टीन के प्रोटोकॉल को पालन करते हुए एक साथ कराना मुश्किल है, इसीलिए आपका फर्स्ट फेज का जो एग्ज़ाम है इसमें तेईस लाख कैंडिडेट भाग लेंगे लगभग। और ये जो एग्ज़ाम है यह 16 अगस्त से 30 अगस्त तक वेरियस सिटीज़ यानी काफ़ी शहरों में किया जाएगा, ऑल ओवर the country यानी देश के काफ़ी शहरों में इनका आयोजन 16 अगस्त से 30 अगस्त के बीच में होगा। The remaining eligible candidates will be scheduled in subsequent phases and will be intimated accordingly. जो बचे हुए स्टूडेंट्स रहेंगे, अभ्यर्थी रहेंगे, छात्र रहेंगे, वो अगले फेज के लिए उनको इंटीमेट किया जाएगा, उनको नोटिस दिया जाएगा। और इसमें यह भी लिखा हुआ है कि जैसे कि आप देख रहे होंगे कि the link for viewing the exam city, यानी इसमें एग्ज़ाम सिटी का लिंक और downloading the travelling authority for S C S T candidates will be made available on the RRB website ten days prior to the start of their exam. यानी उनके एग्ज़ाम के 10 दिन पहले जो एस सी एस टी को पास दिया जाता है, ट्रैवलिंग पास, वो और एग्ज़ाम सिटी और डेट आपको बताया जाएगा। और ई कॉल लेटर जो एग्ज़ाम का है वो चार दिन पहले एग्ज़ाम से पहले आप डाउनलोड कर सकेंगे, ऐसा कुछ इसमें लिखा हुआ है। इसके बाद जो इन्फॉर्मेशंस है कैंडिडेट्स के जो इस फेज़ में शेड्यूल नहीं हुए हैं, वह वेबसाइट का मतलब कि अगले फेज़ में उनको आ, मौका दिया जाएगा या अगले फेज में उनका एग्ज़ाम होगा, ऐसा बात ये आप नोटिस में देख रहे होंगे। ये नोटिस काफ़ी आप देख रहे होंगे कि यह नोटिस जो है कि सोशल मीडिया पे काफ़ी वायरल हो रहा है। अब बात करते हैं कि किस कितनी इसमें सच्चाई है। तो देखिए दोस्तों, कोई भी नोटिस अगर RRB का आता है, सबसे पहली बात कि अगर कोई भी नोटिस रेलवे की तरफ से जारी की जाती है तो सबसे पहले जो नोटिस आती है उसमें आप लोग गौर किए होंगे कि उसमें RRB का ऑफिशियल लोगो होता है। यहाँ पर एक RRB का लोगो होता है, लेकिन इस नोटिस में आप देख रहे हैं कि यहाँ पर कोई लोगो नहीं है। ये पहली बात है जो, या पहला प्रूफ है जो ये ये दर्शाता है कि यह नोटिस आपका फेक है, इसमें कोई लोगो नहीं है दोस्तों। दूसरा मोस्ट इम्पोर्टेंट देखिए, जो आपका एग्ज़ाम RRC GROUP D का है दोस्तों, जो भी रेलवे नोटिफिकेशन निकालती है उसकी अलग से सी एन नंबर होती है। यहाँ पर आप देख रहे होंगे इसका सी एन नंबर जीरो टू दो हज़ार उन्नीस है, जो इसमें सी एन नंबर जो जीरो टू दो हज़ार उन्नीस है, जबकि RRC GROUP D का नोटिस अगर मैं बताऊं, RRB का जो भोपाल का वेबसाइट है उसको जब हमने खोला तो उस वेबसाइट पे आप देख रहे होंगे कि जो डिफरेंट डिफरेंट वैकेंसीज़ के अलग अलग सी एन नंबर होते हैं। अगर हम C N R R C zero one oblique दो हज़ार उन्नीस की बात करें तो ये आपका GROUP D से रिलेटेड है, जबकि GROUP D का जो सी एन नंबर है वो है R R C zero one दो हज़ार उन्नीस ओब्लिक यानी, और उसके बाद जो सी एन जीरो वन दो हज़ार उन्नीस है या एन टी पी सी के एग्ज़ाम का सी एन नंबर है। जबकि अगर हम बात करें सी एन जीरो टू दो हज़ार उन्नीस जो इस नोटिस में मेंशन किया गया है वो आपका पैरामेडिकल कैटेगरीज का है।
इसी तरह से अगर हम मिनिस्ट्रियल एंड आइसोलेटेड कैटेगरीज की बात करें तो इसका C N number zero three zero zero three oblique दो हज़ार उन्नीस है, जबकि आप इस नोटिस में देख रहे होंगे कि इसका जो सी एन नंबर है वो आपका जीरो टू ऑब्लिक दो हज़ार उन्नीस है, जो कि पैरामेडिकल का सी एन नंबर है। इसीलिए आप कह सकते हैं कि दूसरा ये सबसे बड़ी बात हुई कि सी एन नंबर इस इस नोटिस में R R C group D का अलग बताया गया है, जो कि गलत है, जो कि फेक है। अगर हम आगे बात करें, जबकि वायरल वीडियो में आप देख रहे होंगे कि जो कि क्या है कि सी एन नंबर जो है जीरो टू ऑब्लिक दो हज़ार उन्नीस गलत है। अगर यह R R C group D का होता तो यहाँ पर लिखा होता है सी एन सी एन आगे लिखा होता है R R C zero one oblique दो हज़ार उन्नीस, जबकि ऐसा कुछ इसमें नहीं लिखा हुआ है। इसमें सीधा सीधी लिख दिया है C N zero two oblique दो हज़ार उन्नीस, जो कि क्या है, यह जो कि फेक है। इसलिए दोस्तों यह नोटिस हंड्रेड परसेंट फेक है, गलत है। बाकी जो मैटर है वो बस आपको कॉपी पेस्ट करके बनाया गया है। ये जो मैटर आपका देख रहा होगा, दिख रहा होगा, ये सारे मैटर कॉपी पेस्ट वाले हैं, इसीलिए आप इस मैटर पर ध्यान नहीं दीजिए, ये गलत है। ये जो बिल्कुल इसमें लोगो नहीं है, जो कि बिल्कुल गड़बड़ी है, सी एन नंबर भी गलत लिखा है। और तीसरी बात, इसमें जो डेट है, इसमें जो आप डेट देख रहे होंगे, डेट जो है नोटिस में वह आपका 28 जुलाई 2021 है, जबकि मैंने RRB के लगभग सारे बोर्ड्स के वेबसाइट को देखा, उसमें रेलवे से रिलेटेड, GROUP D से रिलेटेड 28 जुलाई के डेट में कोई भी नोटिस जारी नहीं किया गया है। और आप ये जानते हैं कि अगर कोई भी नोटिस अगर रेलवे एग्ज़ाम के रिलेटेड डालती है तो वह आपको बोर्ड के सभी सभी बोर्ड्स के वेबसाइट पर उसका नोटिस ज़रूर मिलता है। जबकि आप देख रहे होंगे कि यह पिछले तीन दिन से यह नोटिस आपको क्या कहते हैं सोशल मीडिया पे सर्कुलेट हो रही है, जो परसों का है, जबकि आज 30 जुलाई 2021 है। और दोस्तों जितने भी RRB के वेबसाइट है वहाँ इस प्रकार की कोई नोटिस नहीं दिखाई दे रही है। सारे बोर्ड के वेबसाइट को चेक किया हूँ, किसी भी नोट वेबसाइट पर इस प्रकार की नोटिस नहीं है, क्योंकि जो भी ऑफिशियल नोटिस आती है वो आपके सारे RRB बोर्ड के वेबसाइट पर ज़रूर जारी की जाती है, अपडेट किया जाता है, देखने को मिलती है। लेकिन ऐसा कोई नोटिस अभी तक RRB के वेबसाइट पर देखने को नहीं मिला है। इसलिए अगर आप अभी तक कोई भी नोटिस RRB GROUP D के रिलेटेड कोई भी नोटिस नहीं जारी की गई है दोस्तों, जो भी यह Viral Notice दिख रही है सोशल मीडिया पर वह बिल्कुल ही फेक है, हंड्रेड परसेंट फर्जी है और कोई भी कैंडिडेट बिल्कुल भी इस पर ध्यान ना करें, इस पर फेथ ना करें। जबकि जबकि जो भी जब भी नोटिस आएगी RRB की वेबसाइट पर ज़रूर दिखाई जाएगी, उस पर ज़रूर ज़रूर डाली जाएगी, उस पर ज़रूर जारी किया जाएगा। वह नोटिस RRB के ऑफिस ऑफिशियल वेबसाइट पर ही जारी की जाएगी। दोस्तों कुछ शरारती तत्व हैं जो हमेशा से ही कैंडिडेट को परेशान करने के लिए इस प्रकार के नोटिस को बनाकर सोशल मीडिया पर सर्कुलेट करते रहते हैं। लोगों लोगों और कैंडिडेट्स को परेशान करते हैं, छात्रों को परेशान करते हैं। तो दोस्तों बिल्कुल भी आप लोग इस प्रकार की नोटिस पर ध्यान न दें, अपनी पढ़ाई को जारी रखें और आप लोग पूर्णतः RRB के वेबसाइट पर डिपेंड रहें। ध्यान रखिए, RRB के वेबसाइट को ही आपको रेगुलर चेक करना है, चाहे वो किसी भी RRB से रिलेटेड आपका एग्ज़ाम हो, चाहे एनटीपीसी हो, चाहे रेलवे GROUP D हो, चाहे अदर कोई भी एग्ज़ाम हो, आप उसके वेबसाइट को ही चेक कीजिए। RRB वेबसाइट पर एग्ज़ाम से रिलेटेड सारी जानकारी आपको मिलेगी। बाकी दोस्तों अगर कोई RRB से रिलेटेड कोई भी नोटिस आएगी तो सबसे पहले आपको अपडेट दे दूंगा। तो वीडियो को शेयर कर दीजिएगा और कोई भी क्वेरीज हो तो कमेंट सेक्शन में आप अपनी राय ज़रूर डालिएगा। और जो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, आपसे अनुरोध है कि कृपया चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। आज के वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो में मिलेंगे अगले अपडेट के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।